हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. Whipping cream की मेरी वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रही और इसी के कारण काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि स्पंज की रेसिपी अलग से बताएँ, तो आज मैं वही वीडियो लेकर आई हूँ। मैं अलग से आपको स्पंज की रेसिपी बता रही हूँ। सिक्स इंच का केक टिन लिया है मैंने और इसमें अच्छी तरीके से रिफाइंड ऑयल लगा दिया है मैंने। मैं ज़्यादातर इसी पार्चमेंट पेपर का यूज़ करती हूँ क्योंकि ये रीयूजेबल है और उसके साथ साथ ये केक को नीचे सटने नहीं देता है और काफ़ी अच्छा होता है। अचानक से अगर ज़्यादा ऑर्डर आ जाए उस समय काटने का टाइम नहीं रहता है, इसलिए मैं इस तरीके से एट इंच का और सिक्स इंच का काट कर रखती हूँ पहले से। ये कटा रहता है तो आप फटाफट केक टिन में डालकर और अच्छी तरीके से अपने केक को बेक कर सकते हैं। मुझे हाफ हाफ के जी के दो केक बनाने हैं, जिसके लिए मैं एक ही साथ बैटर को लूँगी। 240 ml के कप से मैंने दो कप यहाँ पे लिया है प्रीमिक्स, चॉकलेट प्रीमिक्स है ये। हाफ के जी बनाना होता है तो मैं एक कप लेती हूँ और अगर मुझे एक के जी का केक बनाना रहता है तो मैं दो कप लेती हूँ, यानी कि हाफ के जी एक सौ पचास ग्राम और एक के जी के लिए मैं लेती हूँ तीन सौ ग्राम प्रीमिक्स। और दोस्तों मेरा स्पंज कितना अच्छा बनता है आपने मेरी वीडियो में देखा है। मैं कौन सा प्रीमिक्स यूज करती हूँ वो आगे चल के बताऊँगी। इसी कप से मैंने दो कप प्रीमिक्स लिया है और एक कप इसमें इसी कप से पानी डालूँगी। दोस्तों अगर आप होम बेकर हैं तो ये आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। ये मेरा फ़िलिप्स का है, तीन सालों से मैं इससे लगातार यूज़ कर रही हूँ और बहुत ही अच्छा है दोस्तों। आप कितना भी स्पैचुला से कर लें उतना सॉफ्ट उतना फ्लफ़ी नहीं बनेगा जितना कि आप इस हैंड ब्लेंडर को यूज़ करेंगे उसके साथ बनेगा। हाफ कप तो मैं पानी डाल रही हूँ और साथ ही मैं यहाँ पे वन टीस्पून के बराबर रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ, अनफ्लेवर्ड। अनफ्लेवर्ड रिफाइंड ऑयल मैं यूज़ करती हूँ सफोला गोल्ड हमेशा। पहले इस तरीके से मैं इसे मिक्स करूँगी क्योंकि अगर ड्राई में मैं मिक्स करने लगूँगी तो ये उड़ने लगेगा और इधर-उधर बिखर जाएगा, इसलिए मैं इस तरीके से हमेशा मिक्स करती हूँ। और उसके बाद इसे एक या दो स्पीड पे स्टार्ट में मैं मिक्स करती हूँ। प्रीमिक्स को ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन पे मिक्स करें, उससे ज़्यादा स्पीड पे प्रीमिक्स को नहीं इस तरीके से मिक्स करते हैं। दोस्तों पिल्सबेरी या प्रिस्टीन मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ पे यही प्रीमिक्स में अवेलेबल होता है, इसलिए मैं इन्हीं दोनों में से कोई भी यूज़ करती हूँ जो मुझे आसानी से मिल जाता है।
दोस्तों, आप देख सकते हैं कि चॉकलेट का जो मैं बैटर बना रही हूँ वो इतना हल्का हो चुका है और थोड़ा सा लाइट कलर भी आ गया है, लेकिन अभी थोड़ा हमें इसे और मिक्स करना है और अब मैं इसे तीन स्पीड पे मिक्स कर रही हूँ। इस प्रीमिक्स में आपको कुछ भी एक्स्ट्रा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती, केक जेल ना ही कुछ भी एक्स्ट्रा डालने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही आसानी से बनने वाला बहुत ही टेस्टी प्रीमिक्स होता है। इस आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, इसी तरीके का होना चाहिए। और अगर आपका थोड़ा सा पानी कम या ज़्यादा लग रहा है तो आप अपने हिसाब से थोड़ा सा डाल सकते हैं या कम डाल सकते हैं, लेकिन एक ही बार में पूरा पानी ना डालें। हैंड ब्लेंडर से मिक्स करने के बाद आपको इस तरीके से स्पैचुला से भी मिक्स करना है। दोस्तों, आप लोगों को मेरी व्हिपिंग क्रीम वाली वीडियो काफ़ी अच्छी लगी। उसके बाद काफ़ी दोस्तों ने, काफ़ी सब्सक्राइबर्स ने मुझे ये कमेंट किया कि सिर्फ मुझे स्पंज का अलग से वीडियो चाहिए, प्लीज़ बनाइए। तो आज मैंने उन्हीं के रिक्वेस्ट पे इस वीडियो को डाला है। हालांकि मैं हर वीडियो में स्पंज बनाने का बताती हूँ, लेकिन आज मैंने अलग से इस वीडियो को उन्हीं लोगों के लिए डाला है ताकि आप लोगों को ये हेल्पफुल लगे। केक फ्लैट बनता है जिसके लिए मैं इस तरीके से स्पैचुला से करती हूँ जब मैं केक टिन में डालती हूँ बैटर को। दोस्तों, आप स्क्रीन पे साइड में देख सकते हैं मैं कितना टेम्परेचर सेट करती हूँ, ये दिखाने के लिए मैंने यहाँ पे आपको बताया है। देखिए 160 डिग्री टेम्परेचर रखती हूँ, साथ ही मैं इसके दोनों रॉड शुरू में स्टार्ट करती हूँ और उसके बाद मैं इसे 40 मिनट के लिए सेट करती हूँ। लेकिन जब केक बेक होते हुए 20 मिनट हो जाते हैं तो मैं दोनों रॉड से नॉब को घुमाकर एक रॉड पे कर देती हूँ ताकि सिर्फ नीचे वाला रॉड चले और ऊपर वाला रॉड बंद हो जाए। जिस तरीके से आप लोगों को मेरी व्हिपिंग क्रीम की वीडियो और फॉन्डेंट की वीडियो, केक जेल की वीडियो आपको पसंद आई हो, आपको ये भी वीडियो पसंद आएगी ज़रूर। आप इस तरीके से अपने केक बेस को बनाएं और कस्टमर को इस तरीके का केक बनाकर दें। ये कितना स्पंजी बना है वो भी दिख रहा है, केक बिल्कुल फ्लैट है वो भी दिख रहा है और कलर कितना परफेक्ट है केक का वो भी आप देख सकते हैं।